आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, the question is a train 125 meter long passes a man running at 5 km per hour in the same direction in which the train is going in 10 second. तो यहाँ पे क्या दे रखा है, the speed of the train, ठीक है। तो स्पीड ऑफ द ट्रेन क्या होगी वो हमें बताना है, ठीक है। अब यहाँ पे एक ट्रेन है हमारी, ठीक है, ये एक ट्रेन है। अब यहाँ पे एक मैन भाग रहा है, एक मैन भाग रहा है, ये ट्रेन भी इसी तरफ जा रही है और ये मैन भी इसी तरफ भाग रहा है, ठीक है। अगर इसकी स्पीड हम माने एक्स किलोमीटर पर आवर, ठीक है, और इसकी मैन की स्पीड कितनी है, फाइव किलोमीटर पर आवर, ठीक है, इसकी स्पीड इतनी है। अब यहाँ पे अगर हम निकालें relative speed, relative speed, relative speed with respect to, with respect to man, ठीक है, तो कितनी होगी वो हमें बतानी है, ठीक है। यानी कि ट्रेन की स्पीड, ट्रेन की speed with respect to, with respect to running man, ठीक है, that is equal to x minus में फाइव, ठीक है, क्योंकि सेम डायरेक्शन में भाग रहे हैं इसलिए माइनस करा है, और अगर अपोजिट डायरेक्शन में होते तो प्लस कर देते, ठीक है। अब in the same direction in which the train is going in ten second, और ट्रेन की लेंथ कितनी है, एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस मीटर लॉन्ग, तो train length, train length that is equal to 125 metre, तो इसको किलोमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो कितना आएगा, डिवाइडेड बाय हज़ार, तो ये हो गया 0.125 किलोमीटर, ठीक है। अब यहाँ पे सेकंड को किसमें चेंज करेंगे, आवर में, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास one hour is equal to छत्तीस सौ सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ पे एक जीरो छोड़ देते हैं तो क्या बचेगा, one upon three sixty, one upon three sixty hour is equal to ten second, ठीक है। तो टेन सेकेंड में कितने, one upon three sixty hour, तो ये टाइम हो गया, ये हो गया हमारा time that is equal to one upon three sixty hour. अब यहाँ पे अगर हम स्पीड निकालें, यहाँ से अगर हम स्पीड निकालें ट्रेन की तो कितनी होगी, तो यहाँ पे, यहाँ पे अगर हम क्या निकालें, स्पीड निकालें विद रेस्पेक्ट टू मैन, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगी हमारी रिलेटिव स्पीड, ठीक है, रिलेटिव स्पीड, रिलेटिव स्पीड, क्योंकि मैन देख, मैन को क्रॉस करके जा रही है वो दस सेकंड में, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमारी क्या है, relative speed, relative speed that is equal to distance कितना है हमारा 0.125, ठीक है, divided by time, time is one upon three sixty, यानी कि multiply with three sixty, that is kilometre per hour, ठीक है, that is equal to, that is equal to ये कितना होगा जब मल्टीप्लाई करोगे तो 45 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो ये क्या है, relative speed of train, of train with respect to man, ठीक है, क्योंकि मैन के रेस्पेक्ट में ही वो 10 सेकंड में इतनी जो लेंथ है ट्रेन की वो क्रॉस करके चली जाएगी ना मैन को, ठीक है। तो वहाँ से रिलेटिव स्पीड निकालेंगे। तो यहाँ पे हमें पहले क्या दे रखी थी, ट्रेन की speed with respect to man, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा relative speed 45 that is equal to जो हमने ट्रेन की स्पीड मानी थी माइनस में 5, ठीक है। तो यहाँ से ट्रेन की स्पीड कितनी आ जाएगी हमारी, पैंतालीस प्लस पाँच that is 50 kilometre per hour, ठीक है। ये क्या होगी हमारी ट्रेन की speed, speed of train that is equal to 50 kilometre per hour, that is our answer. तो option B is correct. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।